देश की सामाजिक, राजनैतिक और आर्थिक परिस्थितियों पर बातचीत करने के लिए आज हमारे इस खास कार्यक्रम एक मुलाकात में मौजूद है समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता नरेश अग्रवाल जी। नरेश जी, आपका बहुत स्वागत है हमारे चैनल जी।
धन्यवाद माधुरी जी।
नरेश जी, चूँकि आप उत्तर प्रदेश से आते हैं तो सबसे पहला सवाल मेरा यूपी से ही है कि यूपी में आपकी सरकार को डेढ़ साल से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन जैसा कि कहा जाता है कि पूत के पांव जो है वो पालने में ही नज़र आते हैं। पिछले डेढ़ साल में आपकी सरकार ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जिससे ऐसा लगता है कि आगे भी कोई गंभीर योजनाएं हैं या वो राज्य को वाकई विकास की दौड़ में आगे ले जाना चाहते हैं।
देखिए, हमारे सामने दो तीन समस्या थी, कुछ वादे थे जो पूरे करने हैं।
जी।
समस्या थी कि पाँच साल में जो हमको सरकार मिली, आर्थिक रूप से बिल्कुल खोखली सरकार मिली, सभी विभाग भ्रष्टाचार की जड़ में बुरी तरह, क्योंकि पिछले सरकार के अधिकांश मंत्री भ्रष्टाचार में लिप्त थे, अधिकारियों को भी उसी तरह भ्रष्ट बना दिया गया था। एक पूरी तरह से लूट की सरकार थी, हमें उसको ठीक करना था।
जी।
दूसरा, हमने जो चुनावी वादे किए थे, अर्थव्यवस्था काफ़ी ज़्यादा उसमें ज़रूरत थी।
जी।
चुनावी वादे हमने करीब साठ परसेंट पूरे भी कर दिए। शायद ही देश में किसी पार्टी ने अब तक अपने जो भी चुनावी घोषणा पत्र में वादे किए चुनाव में पूरे किए होंगे जितना समाजवादी पार्टी ने किए। उसके लिए भी हमको अर्थव्यवस्था की जरूरत करनी पड़ी, व्यवस्थित करना पड़ा, वादे पूरे करने पड़े। तीसरा, कानून व्यवस्था जो हमारे सामने थी, कहीं कहीं उस मुद्दे पे प्रश्न चिन्ह भी हमारी सरकार के ऊपर उठे हैं, दंगों के में भी प्रश्न चिन्ह उठे हमारी सरकार पे, सख्ती की जा रही है।
जी।
और मुख्यमंत्री जी नए थे, कुछ अनुभव भी उन्हें होना के लिए समय चाहिए था। तो इन सब चीज़ों के बीच में हमने डेढ़ साल अपने गुजारे हैं, लेकिन इतना कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में व्यवस्था ठीक करने में हम सफल रहे हैं। और हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि आगे उत्तर प्रदेश अपनी जो विकास की पीढ़ी है, जो विकास की दर है, उसमें सही रूप से खरा उतरेगा।
आपकी ही बात को लें तो आपने कहा कि चुनावी वायदे जो हुए थे उसको 60% पूरा करने में हम सफल हुए हैं। जो आम जनता की नज़र में आपके वायदे हैं वो लैपटॉप वितरण का है, साइकिल का है, कन्या विद्याधन योजना है, इस प्रकार की योजनाएं हैं। ये सब बड़ी क्षणिक योजनाएं हैं जो तत्काल जनता को थोड़ा सा लाभ पहुंचाती हैं। ये कोई दीर्घगामी ऐसी योजनाएं नहीं हैं जिससे वाकई जनता को लॉन्ग टर्म में कोई फ़ायदा हो। आपको नहीं लगता कि ये स्ट्रेटजी जो है सरकार की गलत है?
हो सकता आप उसको दीर्घकालीन तुरंत वाली समझती हूँ, दीर्घकालीन न समझती हूँ। लैपटॉप से माध्यम से जो बच्चा एजुकेटेड होगा वो लॉन्ग टर्म तक के लिए उसकी सोच बढ़ेगी।
जी।
साइकिल की हमारे कहती लड़कियों को उनको कि घर से स्कूल जाने में उनको दिक्कत होती है, तो कम से कम एजुकेशन ले लेंगे। ये सब एजुकेशन से जुड़ी हमारी चीज़ें थी। कन्याधन भी हमारा इसी मारे था कि आज की जो हमारी सामाजिक स्थिति है उसमें लड़कियों की स्थिति दयनीय है।
जी।
लड़की पैदा होती है, घर वाले समझते हैं जैसे बोझ हमारे ऊपर आ गया, पढ़ाई में रुचि उनके नहीं लेते हैं, घर के काम में उसको लगा देते हैं, सोचते हैं बड़ी हो बस जल्दी से हाथ पीले करें, बस लगता माँ बाप का इतना ही कर्तव्य है। इसी मारे कन्याधन को रखा कि ये ना माँ बाप को लगे कि बोझ है, लड़की का पैसा सरकार दे रही, लड़की पढ़े, क्योंकि बिना एजुकेशन बिना शिक्षा के मनुष्य का जीवन बेकार है। तो इन सबकी सोच हमारी जो है, जो हमारे घोषणाएं थी, ये सब आदमी की सोच बड़ी करने में, उनको एजुकेटेड करने में और स्वावलंबी बनाने के लिए थी।
चलिए, ये हम मान लेते हैं कि एक सोशल कॉज के लिए जो है ये आपका, आपके सरकार का अचीवमेंट हो सकता है, लेकिन राज्य का विकास तो इंफ्रास्ट्रक्चर से होगा, रोड डेवलपमेंट से होगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन से होगा। इन सब पहलुओं पर तो सरकार बिल्कुल ही नाकाम रही है।
देखिए, जहाँ तक सड़कों का सवाल है, पहली बार फिर सड़क की व्यवस्था, पिछली सरकार में तो सड़क बनी नहीं बिल्कुल, एक तरीके से पैसा कहाँ गया, लेकिन अब की तो आप कह सकते हैं, अब चली जाइए, सड़कें आपको बढ़िया बनी मिलेंगी। बरसात में काफ़ी क्षतिग्रस्त हुई हैं, लेकिन उन्हें ठीक किया जा रहा है हमने। लेकिन जितना पैसा हमको केंद्र मिलना चाहिए, कल मैंने सप्लीमेंट्री बजट में जो लाए वो अप्रोप्रिएशन बिल, हमने चिदम्बरम जी से कहा कि पिछले पाँच महीने में सिर्फ सात हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपया केंद्र ने रिलीज़ किया, तैंतालीस हज़ार करोड़ रुपया भी हमारा नहीं रिलीज़ किया, केंद्र रोके बैठा है।
जी।
सबसे कम नेशनल हाईवे अगर कहीं है तो उत्तर प्रदेश में, जबकि सबसे बड़ा राज्य है।
बिल्कुल।
सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवे अगर है उत्तराखंड में है या दक्षिण भारत में है। उत्तर भारत में तो बहुत ही कम है, फिर उत्तर प्रदेश तो बहुत ही निगलेक्टेड है।
जी।
प्रधानमंत्री सड़क योजना में भी उत्तर प्रदेश का अंशदान नहीं मिला अभी तक, उत्तर प्रदेश को रोके हैं। तो हमें यहाँ से भी तो पैसा मिलने में विलंब हो रहा है, लगता पता नहीं क्यों केंद्र हमारे साथ सौतेला व्यवहार कर रहा है।
केंद्र आपके साथ सौतेला व्यवहार कर रहा है और केंद्र के साथ आप लगातार बने हुए हैं। कुछ बात आपकी समझ में नहीं आई है, ये कैसे रिश्ते हैं?
ये ठीक है, कभी-कभी हम लोग भी इस बात पे सोचने लगते हैं कि एक तरफ हम विरोध भी कर रहे हैं, दूसरी तरफ उनको समर्थन देते हैं। इस बात को हमने कई बार पार्टी की मीटिंग में कहा, लेकिन जिस तरीके से भाजपा सांप्रदायिकता की सोच के साथ आगे निकलने की कोशिश कर रही है, उसमें मुलायम सिंह जी का सबसे बड़ा कर्तव्य होता है। उन्होंने हरदम ये कह रखा है कि जब तक हम हैं सांप्रदायिक ताकतों को नहीं आने देंगे। तो उनको रोकने के लिए कभी-कभी हमको इच्छा न होते हुए भी काम करना पड़ता है।
तो भाजपा के डर से आप राज्य की विकास की गति पर समझौता कर लेते हैं।
नहीं, देखिए, विकास की गति पे नहीं जो हम करते हैं राज्य।
जाहिर है जब केंद्र सरकार आपको पैसा नहीं दे रही है, आप फिर भी उनके समर्थन में हैं, तो क्या भाजपा के डर से हैं?
देखिए, केंद्र का पैसा और सांप्रदायिकता दो में अगर सोचे तो हम सांप्रदायिकता के ज़्यादा विरोधी हैं।
जी।
पैसा तो हम ले लेंगे केंद्र से, अब नहीं मिला थोड़े दो महीने बाद मिल जाएगा, लेकिन अगर सांप्रदायिकता को न रोक पाए हम तो ये तो फिर देश के लिए एक बहुत बड़ा घुन हो जाएगा।
जी।
ये दीमक की तरह अगर देश में लग गया तो ये देश भी अंदर अंदर ख़त्म हो जाएगा। तो इन चीज़ों में हमें प्राथमिकता देखनी पड़ी। इसी मारे हमने मुद्दों पर आधारित, और अगर सत्ता के हम प्रेमी होते तो, तो सरकार में जब भी चाहते सरकार में हम एंट्री ले लेते, तमाम मंत्री हमारे दल से बन जाते, लेकिन हमने उसको नहीं प्राथमिकता दिया, हमने बाहर से समर्थन की प्राथमिकता।
जी। चलिए, सांप्रदायिकता की बात तो हम आपसे करेंगे ही, लेकिन इस वक्त मैं बात करना चाहूँगी आपसे परिवारवाद की। कांग्रेस पार्टी पर आरोप लगते रहे हैं परिवारवाद के, लेकिन अगर समाजवादी पार्टी को देखें तो जिस तरीके से बेटा, बाप, चाचा, चाची, तमाम लोग परिवार के जो हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति पर, उत्तर प्रदेश की सरकार पर काबिज हैं और दूसरा कोई नेता जो है दिखाई नहीं पड़ता आसपास, ऐसा क्यों है?
साठ का करीब मंत्रिमंडल है,
जी।
एक अखिलेश जी मुख्यमंत्री हैं।
अधिकतर जो आपके बड़े मंत्रालय हैं सरकार के, वो एक ही परिवार के पास हैं। सब आपको भी पता है कि एक ही परिवार का पूरा बोलबाला है, दबदबा है। ये कैसा समाजवाद है नरेश जी?
देखिए, राजनीति में जनता जिसको चुन ले, कोई किसी को थोपा तो नहीं गया, किसी को नॉमिनेट भी नहीं किया गया, सब इलेक्टेड है।
जी।
अगर जनता ने चुन के भेजा तो फिर परिवारवाद का आरोप कैसा? ये तो पब्लिक के, अगर पब्लिक उनको नहीं
परिवारवाद का आरोप जो है कोई छुपा छुपाया नहीं है, वो आंकड़ों में है, वो आंकड़ों में है। आप स्वयं भी जानते हैं कि एक ही परिवार के कितने लोग वहां पर मंत्री हैं और किन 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 हैसियत में हैं। तो ये कैसा समाजवाद है?
अच्छा, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन जाता है, डॉक्टर का पिता भी डॉक्टर होता है, वकील का बेटा वकील, सुप्रीम कोर्ट के अधिकांश जजों को देख लीजिए, हाई कोर्ट के अधिकांश जजों उनके बेटे सब वकील हैं।
जी।
उसको आप लोग परिवारवाद नहीं कहेंगे। और राजनीति में बेटा भाई आ जाए तो इसको परिवारवाद, ये आप लोग की कौन सी परिभाषा? या तो फिर परिवारवाद कुम्हार का बेटा कुम्हारी करता, बढ़ई का बेटा बढ़ई काम करता, वकील का बेटा वकील बनता, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर, नेता का बेटा नेता का भाई अगर नेता बन जाता तो फिर मीडिया को लगता है जैसे परिवारवाद।
तो चलिए, आज एक आप वायदा कर लीजिए कि अगर आप, आप कहते हैं कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बन सकता है, तो आप कहिए कि नेहरू परिवार के परिवारवाद का आप आज से विरोध नहीं करेंगे।
हमने कभी नहीं विरोध किया, हमने तो कभी आरोप भी नहीं लगाया, हमारे दल ने तो कभी नहीं कहा कि नेहरू परिवार में परिवारवाद है।
जी।
हमारी तरफ से किसने कभी एक शब्द, ये तो भाजपा आरोप लगाती रही है, समाजवादी पार्टी ने कब नहीं।
तो ये आरोप है, ये सच्चाई नहीं है,
समाज बिल्कुल मैं इसको आरोप नहीं मानता हूँ। अगर नेहरू परिवार में लोग योग्य रखते हैं, योग्यता के आधार पर आते हैं, क्योंकि एक ज़माने में शीला जी थी, अरुण नेहरू थे, ये सब भी नेहरू परिवार से थे, लेकिन हमने तो कभी नहीं कहा परिवारवाद का है। अगर परिवार के लोग हैं और राजनीति में आए हैं और जनता उनको चुनती है तो ये परिवारवाद नहीं कहलाना चाहिए। मैं इससे सहमत नहीं हूँ। और मैं आप लोगों से भी कहूँगा कि मीडिया और हम लोगों के तो रिश्ते बहुत अच्छे लगे, पता नहीं क्यों आजकल मीडिया हम लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा अटैकिव हो गया।
क्योंकि मीडिया को आपसे बहुत अधिक अपेक्षाएं थी, अखिलेश की सरकार से जो है राज्य के युवाओं को बहुत सारी अपेक्षाएं थी, लेकिन वो अपेक्षाएं जो हैं धीरे-धीरे जो हैं आशाएं भी टूटती जा रही हैं और अपेक्षाओं को तो आप अभी किनारे कर दीजिए।
हो सकता है कभी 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 बड़ी लोगों को उपलब्धि की आशा हो, उतनी उपलब्धि ना हो पाए तो लोगों का मन टूटता है, होता है।
जी। जी। लेकिन फिर भी राज्य में जो है गवर्नेंस का कोई विजन दिखाई नहीं पड़ता।
अब इस पर तो मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता हूँ, लेकिन क्योंकि मैं बहुत उत्तर प्रदेश से संपर्क में भी नहीं रहता, इसमें दिल्ली की पॉलिटिक्स में हूँ और यहाँ पर हमको जो काम सौंपा गया हम उसको कर रहे हैं।
जी। जी।
वहाँ का काम अखिलेश जी उनका मंत्रिपरिषद देख रहा है, लेकिन मुझे लगता है उनका मंत्रिपरिषद अपने अपने विभागों में काम करने में कहीं असफल नहीं।
पिछले दस दिन में जिस तरीके से तमाम कैबिनेट की वहाँ बैठकें हुई और जो मुद्दे सामने आए, ऐसा कई बार लगा कि बहुत अधिक मुस्लिम अपीजमेंट की जो है सरकार तैयारी कर रही है। ये आपको नहीं लगता कि इससे लोकसभा चुनाव में आपको कुछ वोटों का फ़ायदा होगा तो उससे कहीं ज़्यादा उसका नुकसान भी हो सकता है?
अभी जो असेंबली का चुनाव हुआ सभी लोगों ने हमको वोट दिया, ऐसा नहीं खाली माइनॉरिटी के वोट से हम जीते हैं, समाज के हर वर्ग ने समाजवादी पार्टी को वोट दिया और किसी एक वर्ग से कोई पार्टी नहीं जीतती बहुमत पे।
जी। जी।
तो हमारी सोच ऐसी नहीं कि एक वर्ग की तरफ हो, कभी हम पे यादववाद का आरोप लगा दिया जाता है, कभी मुस्लिमवाद का आरोप लगा दिया जाता है, लेकिन ऐसा हमारे मंत्रिपरिषद में कौन बिरादरी नहीं है? तो ये बताइए मंत्रिपरिषद में कितने मुसलमान हैं कितने हिंदू हैं, तो उस पर आप लोग अगर तुलना कर लीजिए तो, तो फिर मंत्रिपरिषद में साठ की संख्या में मुश्किल दस मुसलमान होंगे, पचास हिंदू लोग होंगे, और हिंदुओं में भी तमाम जातियां हैं। तो हमने कहाँ पे बड़ी अपीजमेंट की पॉलिटिक्स की? ये तो हम पर एक आरोप लगा दिया था कि हम मुस्लिम अपीजमेंट की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। हाँ, मुसलमानों का एक घर है समाजवादी पार्टी, मुसलमानों की फेथ मुलायम सिंह जी में है और वो मुलायम सिंह को वोट देते हैं, तो उस हमारे कुछ आरोप लग जाते हैं, लेकिन हम अपने सभी लोगों को, एक बाप के अगर पांच बेटे हैं तो वो सबको बराबर हक देता है। ऐसे मुलायम सिंह जी समाज के हर वर्ग को बराबर हक दे रहे हैं।
नरेश जी, आपको फिलहाल यहीं पर रोकूंगी क्योंकि एक मुलाकात में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। बहुत जल्द लौटेंगे, बने रहिए हमारे साथ।